स्टूडेंट्स, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो बच्चों, आप लोगों को मैंने पिछली वीडियो में चैप्टर वन का बुक का क्वेश्चन करवा दिए थे और आज हम उसी चैप्टर का क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो आप लोग पेज नंबर एट निकाल कर बैठिए और अपनी कॉपी को भी अपने पास रखिए। तो बच्चों, आप लोग ये है क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। क नंबर है, क भाषा किसे कहते हैं? ठीक है, तो यहाँ देखिए क्या है ये, पहला क्वेश्चन का आंसर लिखिए आप लोग। जब हम अपने विचारों को, जब हम अपने विचारों को बोलकर, सुनकर, लिखकर, बोलकर, सुनकर, लिखकर या पढ़कर दूसरों को समझाते हैं या पढ़कर दूसरों को समझाते हैं तथा दूसरों के तथा दूसरों के विचारों को समझते हैं, विचारों को समझते हैं, कॉमा, तब हम इसे, तब हम इसे भाषा कहते हैं, भाषा कहते हैं। अब ख है, भाषा के कितने रूप हैं? भाषा के कितने रूप हैं? उत्तर लिखिएगा, भाषा के दो रूप हैं, भाषा के दो रूप हैं। पहला है मौखिक भाषा, मौखिक भाषा, दूसरा है लिखित भाषा, लिखित भाषा। अब ग है, लिखित भाषा किसे कहते हैं? लिखित भाषा किसे कहते हैं? उत्तर है, भाषा का वह रूप, भाषा का वह रूप जिसके द्वारा लिखकर, जिसके द्वारा लिखकर अपनी बात, अपनी बात समझाई जाती है, समझाई जाती है, कॉमा, उसे लिखित भाषा कहते हैं, उसे लिखित भाषा कहते हैं। अब घ है, बोली किसे कहते हैं? उत्तर है, आपसी बोलचाल की, आपसी बोलचाल की भाषा को, भाषा को बोली कहते हैं, बोली कहते हैं। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही, और आप लोग को इस क्वेश्चन आंसर को याद भी करना है, ये आप लोग का होमवर्क रहेगा। तो बच्चों, अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आज के लिए बस इतना ही, बाय। और हम नेक्स्ट वीडियो में आगे का चैप्टर स्टडी करेंगे।